उत्तरप्रदेश के श्रावस्ती जिले में जला सयोंक तुचकित साले में फजिरुन निशा ने अपने बच्चे को जन्म दिया था और बच्चे की हालत बहुत ही नाजुक थी जब पेड़ित परिजनों ने नवजाज शिशु को भरती करने के लिए कहा तो पेड़ित परिवार से 1000 रुपए की मांग की और वहां के स्टाफ द्वारा की गई तब जाकर बच्चे को बच्चे वाले वाट में भरती किया गया और एक घंटे बाद जब पेड़ित परिजन ने 1000 रुपए देने से मना कर दिया तब तब ततकाल उस एक दिन के बिमार नवजाज शिशु को वाट से बाहर निकाल दिया और उसका इलाज बंद कर दिया गय पेड़ित परिजन ने विधायक भिंगा असलम राइनी को इस मामले की जानकारी दी और न्याय की गोहार लगाई तो ततकाल विधायक ने अपने पुत्र आतिफ असलम को जुलासायूगत चुकित साले भेजा वहाँ जाकर ये पूरा मामला समझ में आया कि 1000 रुपए के का नवजार शुशू के जीवन के साथ खिलवाण हो रहा था